हेलो दोस्तों, आज की जो हमारी क्लास है बहुत ही मज़ेदार है। आप देखेंगे तो बस मज़ा आया आपका, आपको आएगा। और देखिए, इसे मैंने ये फिगर ये पहले मैंने पेंसिल से ड्रॉ की है और उसके बाद मैं आपको इसमें बताऊंगी कि मैं इसको कैसे कंटेम्प्रेरी आर्ट में कन्वर्ट कर देती हूँ, फेस को कैसे बना देती हूँ। तो आइए प्लीज़ देखते हैं। देखो स्टार्ट हो चुकी है और आप देखिए, देखते हैं, देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, जिससे कि मेरा हौसला बढ़े और मैं आगे और अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊं और आपके सामने लाऊं। तो देखिए, मैं इसमें पेंसिल मैंने यूज़ की है और उसी से मैं इसमें फिल कर रही हूँ। हम्म। आप देखते रहिए मैं किस तरीके से शेडिंग दे रही हूँ इसके अंदर। अभी मैंने वाइट कलर ही यूज़ किया है इसमें, ऑफ वाइट, मतलब कहने का मतलब बेज कलर। नीचे मैंने खाकी कलर लाइट यूज़ किया हुआ है, उसके ऊपर मैं इसमें बेज कलर की शेड वो कर रही हूँ, पेंसिल से मैं इसमें दे रही हूँ। और पेंसिल में हम पिक टूल से ले लेते हैं। देखिए कलर्स हम किस तरीके से कर रहे हैं। और पेंसिल की मैंने ऑपेसिटी थोड़ी कम की है, जिससे थोड़ी शेडिंग सा इफेक्ट आने लग जाए। तो देखिए कैसे कर रही हूँ मैं, आप, आप देखते रहिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए <laughs> और सब्सक्राइब भी कीजिए। मेरा हौसला बढ़ाइए, जिससे मैं आपको और आगे अच्छे से अच्छा सिखाऊं, समझाऊं और जो मेरा, जो मुझे आता है वो मैं आपको पूरा ज्ञान दे सकूं। देखिए मैं आपको ये पेंटिंग बनानी सिखा रही हूँ, आपको बहुत ही, अ, ब-, अच्छा लगेगा और आप इन फ्यूचर में बहुत अच्छे से इसको कवर कर पाएंगे। देखिए, हम्म, इसे पिक टूल से मैंने कलर पिक किए हैं, बकेट टूल से। ये कहते हैं कॉम्बिनेशन बहुत वैल्यू रखता है किसी भी चीज़ के अंदर, कि अगर हमारी कोई पेंटिंग में कॉम्बिनेशन उसके अकॉर्डिंग हो ना तो चार चांद लग जाते हैं। तो उस चीज़ का आप लोगों को बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए और उसी से ही गेटअप आता है किसी भी चीज़ में, किसी भी आर्ट में। आर्ट में कलर्स की बहुत ही इम्पोर्टेंस होती है। अगर हमारी आर्ट थोड़ी बहुत इधर उधर भी हो ना, लेकिन उसमें कलर्स अट्रैक्टिव से डल जाएं या कॉम्बिनेशन ऐसा हो कि जो हमारे 2024 के ट्रेंड में चले, तो एकदम से पिक करता है वेंडर। देखिए मैं किस तरीके से इसको कर रही हूँ। पेंसिल को मैंने थोड़ा सा ब्रश टूल को टिंट करके ना, उसका आगे का जो पोर्शन थोड़ा सा मैंने टिंट किया है जान के, जिससे कि बहुत ही ब्रश जैसे हमारा ओरिजिनल ब्रश होता है पेंट ब्रश जैसे होता है ना हमारा फ्लैट, तो वो मैंने इफ़ेक्ट लाने के लिए इसी को ही फ्लैट किया है थोड़ा सा। अभी तो इसे गोली है, लेकिन मैं इसको आगे इस तरीके से बनाऊंगी और मैं आपको दिखाऊंगी कैसे मैंने किया है। देखिए अब अब मैं आपको दिखा रही हूँ कैसे कर रही हूँ। तो वो जो चीज़ होगी ना उससे हमारा बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट आएगा। देखिए अब मैंने इसको फ्लैट किया है। हाँ जी, देखो, देखते रहो और कमेंट्स करो आपको कितना समझ आ रहा है। लाइक करो, मेरा हौसला बढ़ाओ कमेंट करके, जिससे मैं आपको और आगे अच्छे से बताऊं और आगे कुछ अच्छा लेकर आऊं। और आप क्या चाहते हो वो भी मुझे बताओ कि मैं आपको किस तरीके से पढ़ा रही हूँ, किस तरीके से सिखा रही हूँ। आप मेरे सिखाने में कोई कमी है तो आप मुझे बताइए, तो मैं अपने में इम्प्रूव करूँगी।
अब मैं इसको थोड़ा फॉरवर्ड कर देती हूँ जिससे कि आप थोड़ा देखें और थोड़ा बोर भी ना हो।
देखिए आप, अब मैं इसके लिप्स में थोड़ा शेडिंग डाल रही हूँ। थोड़ा लाइट मैंने आ, लाइट ऑरेंज में थोड़ा टाइप से उस तरीके का ही कलर लिया है जैसे हमारे होते हैं। बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं कर रही हूँ। किस तरीके से शेडिंग दे रहे हैं, सिर्फ मैंने उसी पेंसिल टूल से मैं यूज़ करके बना रही हूँ इसको। और मैं इसकी ओपेसिटी कम की है। इसका पेंसिल का पॉइंट मैंने बिल्कुल ब्रश की तरह ले लिया है जैसे हमारा ओरिजिनल ब्रश होता है। मैंने आपको सिखाया है ना अभी। ये थोड़ी वीडियो मेरी लंबी हो सकती है, लेकिन मैं इसमें बहुत ही आपको डिटेलिंग में बता रही हूँ। और अगर इसमें मैं नहीं पूरा कर पाई तो मैं आपको इसका सेकंड पार्ट इसको कंप्लीट करके मैं आपको सेकंड पार्ट में बताऊंगी। तो आपको मेरे जितनी समझ आ रही है आप मुझको ज़रूर कमेंट्स कीजिए, मेरा हौसला बढ़ाइए, जिससे मैं आगे और अच्छी अच्छी वीडियो आपको बनाकर भेजूं, सिखाऊं। देखिए ये मैं थोड़ा सा आपको ग्राफिटी की बता के बनाऊंगी, क्योंकि हम लोग टेक्सटाइल के लिए बना रहे हैं। अब जैसे कि हमने ये फिगर बनाई तो जैसे किसी हम टी शर्ट के ऊपर लगा देंगे, भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और कुशन्स पे हमारे इस तरीके के बहुत मॉडर्न टाइप के बहुत चलते हैं, बहुत ही मतलब कस्टमर बहुत पसंद करता है मार्केट में। तो कुछ भी अट्रैक्टिव सी चीज़ हो जो थोड़ा यूरोपियन स्टाइल की हो या फिर कंटेम्प्रेरी, कंटेम्प्रेरी का तो बहुत ही फैशन है आज के टाइम में। सभी लोग कंटेम्प्रेरी चीज़ बहुत ही पसंद करते हैं, क्योंकि जो ट्रेडिशनल होती है एक तो बहुत कॉस्टली भी होती है और फिर वो ट्रेडिशनल तो होती है, लेकिन आज की जो नई जनरेशन है वो थोड़ी कंटेम्प्रेरी पसंद करती है। तो आप देखिए मैं इसको कैसे बना रही हूँ और आप समझिए और मुझे बताइए कमेंट्स करके कि आपको कितना समझ आया। लाइक कीजिए अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। और मुझे भी बहुत खुशी होगी कि आपने मुझे मुझे पसंद किया, मेरे काम को पसंद किया और मेरा हौसला बढ़ाया। तो मैं आगे आपको बहुत अच्छे अच्छा कुछ जो भी आप बोलेंगे मैं लेकर आऊँगी। आप मुझे कमेंट्स के ज़रिए बताइए कि आपको मुझसे क्या सीखना है, क्या आप नया चाहते हैं, वरना जो मुझे, जो मैं अच्छे से अच्छा कर सकती हूँ मैं आप लोगों को सिखाऊँगी। तो ठीक है, देखिए आप देखते रहिए। सिर्फ मैंने सिर्फ दो ही टूल्स इसमें यूज़ किए हैं, बकेट टूल एंड पेंसिल। और मैंने पाथ से मैंने इसकी आउटलाइनिंग मैंने पाथ से ड्रॉ की थी। एक्चुअली वो मैं वीडियो बनाने से पहले ही बना चुकी थी, तो इसलिए मैं इसमें बता नहीं पाई हूँ, वरना मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगी कि पास से मैंने पूरी पेंसिल से ही पेंस पाथ टूल से ही मैंने इसकी आईब्रोज, लिप्स, इसकी पूरा जो ड्रॉ था ना वो मैंने सारा उसी से किया था। अब देखिए मैं किस तरीके से बना रही हूँ, आप देखो। और बेल आइकन को, बेल आइकन को बजा दीजिए ट्रिन ट्रिन करके। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बजा दीजिए ट्रिन ट्रिन ट्रिन, और मेरा हौसला बढ़ाइए। देखिए मैं किस तरीके से शेडिंग दे रही हूँ। एक्चुअली मैं ओरिजिनल नहीं, एक्चुअली कंटेम्प्रेरी का मतलब ये होता है कि वो चीज़ ना तो ओरिजिनल होती है और ना ही वो बहुत ज़्यादा मॉडर्न होती है, वो थोड़ी बीच में होती है और वही चीज़ लोगों को पसंद आती है। आज की जो टीन जनरेशन है, टीन है, टीन एज के टीन एज के जो बच्चे हैं उन्हें बहुत पसंद आएगी। चलो पेंटिंग बनाते बनाते कि मैं बहुत प्यारी सी आपको कहानी भी सुनाती हूँ। एक है ना अच्छाई और बुराई की। एक महात्मा होते हैं, वो एक दीवार पर बड़ा सा सफ़ेद पेपर का लगा देते हैं, उसे मार्कर से एक छोटी सी बिंदी लगा देते हैं ब्लैक कलर की, और फिर वो सब लोगों को गांव में ले जाते हैं और सब लोगों से कहते हैं कि देखिए ये आपको इसमें क्या दिख रहा है। तो सब लोग कहते हैं भाई हमें तो इसके अंदर आ, काली बिंदी दिख रही है। तो वो कहता है अच्छा आपको काली बिंदी दिख रही है, आपको सफ़ेद पेपर नज़र नहीं आ रहा? महात्मा बोलते हैं। कहते हैं नहीं नहीं हमें तो काली बिंदी।
सारे चौंक जाते हैं हाँ भाई, वाकई में हमें तो सफ़ेद पेपर नज़र नहीं आया, हमने काली बिंदी देखी। तो वो महात्मा जी कहते हैं, देखिए, अच्छाई और बुराई का यही फ़र्क होता है। कोई किसी का कितना भी अच्छा कर ले, अगर उसमें ज़रा सी का कमी रह जाए तो लोगों को वही प्रोमिनेंट करती है, वो ही वो दिखाई देती है। अच्छाई सारी की सारी रखी की रखी रह जाती है। तो ठीक है ना, मैंने ये कहानी आपको सिर्फ आपका इंटरेस्ट के लिए मैंने आपको सुनाई है और शायद आपको पसंद भी आई। मैंने अब इसमें फूलों की कटिंग करके देखिए लगाई, ये मैंने पहले से ड्रॉ करके रखे हुए हैं। मैं इसकी एक क्लास अलग से आपको बताऊंगी कि मैंने ये कैसे ड्रॉ किए हैं और ये हमारे टेक्सटाइल में बहुत ज़्यादा काम आते हैं। तो मैं इसमें फूलों को मैं इसकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए लगा रही हूँ कि इस पेंटिंग में कैसे खूबसूरती बढ़ेगी। तो मैं यहाँ पर देखिए लगा रही हूँ मैं। अब मैं इसको थोड़ा सा नीचे देखिए, इसे बैलेंस करने के लिए मैं इसे नीचे लेकर आई हूँ और नीचे इसकी सेटिंग कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से भी कुछ और भी लगा सकते हो, लेकिन मैं इस पेंटिंग को जिस तरीके से मुझे समझ आ रही है या मेरे माइंड में जो क्रिएशन आ रही है, मैं उसी हिसाब से इसको सेट कर रही हूँ। अब मैं नीचे इसमें फूल लगा रही हूँ। ये कट एंड पेस्ट ही है, इसमें सिर्फ हमारे मूव टूल से कट एंड पेस्ट ही किया गया है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये, है ना। लेकिन थोड़ा बहुत ऊपर पहुंच गया है, हमारी फिगर दब गई है, तो इसलिए मैं इसको थोड़ा सा थोड़ा सा साइड लेकर जाऊंगी और थोड़ा सा और सेटिंग करती हूँ इसकी।
कि मैं किस तरीके से बना रही हूँ। तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक तो कर ही दीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट, कमेंट के ज़रिए मुझे बताइए कि मैं क्या इम्प्रूवमेंट कर सकती हूँ, कैसे मैं बना सकती हूँ और मैं आपको क्या नया बताऊँ, क्योंकि ये वाली चीज़ मैं फ़र्स्ट बार आप लोगों को पहली बार बता रही हूँ यूट्यूब पर। वरना तो पहले तो मैं इनको मैनुअली हाथ से ही बनाया करती थी, आ, कभी वाटर कलर, कभी ऑयल कलर, कभी कैसे। फिर मैंने सोचा कि नहीं, मैं photoshop में भी कर सकती हूँ, क्योंकि मैं इतने सालों से, बीसों सालों से photoshop में ग्राफिक्स बना रही हूँ, लेकिन मैंने कभी ऐसे पेंटिंग टाइप से मैंने ट्राई बहुत कम किया था। लेकिन जब मैंने देखा कि बायर्स को कुशन्स वगैरह इसी तरीके के चाहिए, बेडशीट ऐसी चाहिए, इसी तरीके से बहुत बड़ी seventy two by seventy two की हमने बनाई, तो उस पर हमने पूरी की पूरी डिजिटल प्रिंट करा ली। तो मेरा ख्याल आया कि मुझे आया कि मैं आप लोगों को सिखाऊं, तो मैं आप लोगों को इसलिए मेरा छोटा सा प्रयास है आप लोगों को सिखाने का, और मैं आप लोगों को ये सिखा रही हूँ। शायद आपको मेरी पसंद ज़रूर आ रही होगी, तो आप ज़रा इसको प्लीज़ लाइक कर दीजिए फटाफट चुटकियों में।
लाइक कर दीजिए इसको और इसका बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए फट से। बस उंगली अपनी पकड़ो और से जब ब्लैक बेल आइकन पर क्लिक कर दो, क्योंकि आप लोगों जो भी मैं बनाऊँ सबसे पहले आपके पास आए और आप इससे कुछ भी नया ड्रॉ करो। अगर आपको नहीं सीख पा रहे हो, नहीं ड्रॉ कर पा रहे हो, तो मुझे बोलो कि मैम इसकी आपको मुझे वो भेज दीजिए, पूरी पूरी की पूरी फाइल भेज दीजिए, मैं आपको फटाफट इसको भेज दूँगी पीडीएफ फाइल। आप फटाफट प्रिंट निकलवाना और अपने यूज़ कर लेना। तो ठीक है ना, आप लोग कीजिए, समझिए और मुझे बताइए। मैं वेट कर रही हूँ कि आप लोगों की, आप लोगों के कमेंट्स का मैं वेट कर रही हूँ। देखिए और ये देखते रहिए, सिर्फ पेंसिल टूल का ही कमाल है बस। कुछ हमें बहुत ज़्यादा टूल्स की वो नहीं करना कि हमें कुछ कुछ करना है कि हमें फेदर का ये लो, इसका ये लो, नहीं। अगर हमारे अंदर क्रिएटिविटी है तो हमारे पास कुछ भी नहीं है। अगर हमारे पास क्रिएटिविटी है तो हम पेंसिल से भी कुछ बना सकते हैं बढ़िया सा। तो जैसे हम ब्लैक एंड वाइट पेंसिल से बनाते हैं, ये कलर्ड पेंसिल से बनाते हैं, तो वही तो ये भी है, सरफेस चेंज हो गया है बस, ये डिजिटल हो गया है, वरना तो वही है बिल्कुल। और बहुत आसानी से बन जाता है इसमें। इसमें हमें बहुत सारे बेनिफिट ये मिलते हैं, उसमें तो हमें इरेज़र से मिटाना पड़ता था, यहाँ तो हम कुछ भी अंडू करें और फटाफट चेंज। फिर हम ना लाना चाहें तो हम इसको फिर control D control D control D करके हम इसको वापस भी ला सकते हैं। कंट्रोल we करके हम इसको पेस्ट भी कर सकते हैं, हम इसकी चार कॉपी भी बना सकते हैं। लेकिन हाथ से तो हम एक ही बार ही बनाएंगे मैनुअली तो। लेकिन हाँ, बिल्कुल ये मैनुअल ही है। आप देखिए इसको, इसको भी आर्ट ही बोला जाएगा। ये फाइन आर्ट की तरह, फाइन ही आर्ट है ये। जैसे कोई आर्टिस्ट बनाता है वही एक स्टाइल है। अब मैं थोड़ा सा इसको, अब मैं थोड़ा इसका व्यू आपको छोटा करके दिखा रही हूँ, जिससे आपको पूरी छोटी सी दिखाई दे कि छोटी बन के कैसी लग रही है ये। और मैं इसको आपको समझा रही हूँ। देखिए आप इसको कभी जूम करके देखिए, कभी छोटा करके इसका पूरा व्यू देखिए और समझिए कि किस तरीके से बनी है। और अब मैं इसको थोड़ा देखिए, अब आपको दिखा रही हूँ कि मैं इसमें किस तरीके से फिनिशिंग का टच अब मैं आगे दूंगी। इसके अंदर जो जो कमियां हैं मैं उसको सही करती रहूँगी धीरे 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 धीरे। और आप बस देखते रहिए और समझिए। और अगर आपको समझ आ रही है, अच्छी लग रही है, तो मेरे चैनल को ज़रा लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और छोटी सी अपनी उंगली को फिर उस पर बेल आइकन पे दबाइए और क्लिक कर दीजिए, बस, और कुछ नहीं करना आपको। और आगे आगे मैं आपको बहुत अच्छा अच्छा सा सिखाऊंगी, जो भी आप बोलेंगे मैं आपको वही सिखाऊंगी और मेरा हौसला बढ़ेगा आपके ऐसे करने से।
अब मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ कि देखिए किस तरीके से जैसे वाटर कलर या ऑयल कलर से हम शेडिंग देते हैं ना, ब्रश से, फ्लैट ब्रश से, उसी तरीके से मैं इसमें दे रही हूँ। लेकिन यहाँ पर हमें थोड़ा सिस्टम चेंज करना पड़ता है। कलर्स हमें महंगे महंगे कलर्स नहीं ख़रीदने पड़ते, इसमें बस इसी में से कलर हमें क्लिक किया, फटाफट हमने डाल दिया और हमारा काम हो जाता है। देखिए बस मैंने देखिए ब्रश को किस तरीके से बनाया हुआ है, बहुत पतला लंबा सा करके बनाया है उसको, जैसे ब्रश होता है, जैसे हमारा फ्लैट ब्रश होता है, इसमें इसी तरीके से बना है। तो मैंने ऐसे बना के और मैं इससे आपको करके दिखा रही हूँ। अब मैं थोड़ा सा पर्पल की डार्क टोन ले रही हूँ और डार्क टोन लेकर मैं इसमें शेडिंग देती जा रही हूँ। देखिए चलिए मैं इस वाले पोर्शन को जल्दी जल्दी फॉरवर्ड कर देती हूँ, वरना आप लोग बोर हो जाएंगे और इसमें समझने वाली भी बात नहीं है, इसलिए क्योंकि ये वही चीज़ चलती रहेगी, पेंसिल से मैं शेडिंग देती रहूँगी तो जिस तरीके से मैं थोड़ा जल्दी जल्दी भी मैं कर दूँगी फॉरवर्ड तो आपको समझ आ जाएगी। चलिए अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। हमने देखिए पर्पल कलर पूरी शेड कर दिया है और ये धीरे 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 और शेडिंग होती जा रही है, क्योंकि बहुत टाइम लगा था इसे बनाने में ना, तो मैं पूरी की पूरी दिखाऊंगी तो बहुत ज़्यादा आप लोग बोर हो जाएंगे। तो आपको मेरी अगर ये, ये बहुत अच्छी लगी पेंटिंग बनाने का स्टाइल, तो ये फर्स्ट पार्ट है। सेकंड पार्ट मैं आपको आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। और ये इसमें थोड़ी बहुत जो कमियां हैं ना, अभी इसमें बहुत सारी कमी है, वो मैं जैसे इसकी आइज़ नहीं बनी है, अभी इसे बहुत सारी डिटेलिंग देनी है, वो मैं आपको सेकंड पार्ट में बताऊंगी। तो जब तक आप इसे देखो, समझो, मुझे लाइक करो, प्लीज़ मुझे लाइक करो।
अब मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ कि देखिए किस तरीके से जैसे वाटर कलर या ऑयल कलर से हम शेडिंग देते हैं ना, ब्रश से, फ्लैट ब्रश से, उसी तरीके से मैं इसमें दे रही हूँ। लेकिन यहाँ पर हमें थोड़ा सिस्टम चेंज करना पड़ता है। कलर्स हमें महंगे महंगे कलर्स नहीं ख़रीदने पड़ते, इसमें बस इसी में से कलर हमें क्लिक किया, फटाफट हमने डाल दिया और हमारा काम हो जाता है। देखिए बस मैंने देखिए ब्रश को किस तरीके से बनाया हुआ है, बहुत पतला लंबा सा करके बनाया है उसको, जैसे ब्रश होता है, जैसे हमारा फ्लैट ब्रश होता है, इसमें इसी तरीके से बना है। तो मैंने ऐसे बना के और मैं इससे आपको करके दिखा रही हूँ। अब मैं थोड़ा सा पर्पल की डार्क टोन ले रही हूँ और डार्क टोन लेकर मैं इसमें शेडिंग देती जा रही हूँ। देखिए चलो मैं इस वाले पोर्शन को जल्दी जल्दी फॉरवर्ड कर देती हूँ, वरना आप लोग बोर हो जाएंगे और इसमें समझने वाली भी बात नहीं है, इसलिए क्योंकि वही चीज़ चलती रहेगी, पेंसिल से मैं शेडिंग देती रहूँगी तो जिस तरीके से मैं थोड़ा जल्दी जल्दी भी मैं कर दूँगी फॉरवर्ड तो आपको समझ आ जाएगी। चलिए अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। हमने देखिए पर्पल कलर पूरी शेड कर दिया है और ये धीरे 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 और शेडिंग होती जा रही है, क्योंकि बहुत टाइम लगा था इसे बनाने में ना, तो मैं पूरी की पूरी दिखाऊंगी तो बहुत ज़्यादा आप लोग बोर हो जाएंगे। तो।